हेलो दोस्तों, नमस्कार। विजुअल आर्ट हिस्ट्री चैनल पर आप लोगों का स्वागत है। मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। और कमेंट में भी बताइएगा आप लोग कि कैसा लग रहा है वीडियो में, हम जो जानकारी दे रहे हैं वो कैसी लग रही है आपको, वो कमेंट करेंगे तो हमें भी पता लगेगा कि हाँ मुझे और क्या करना चाहिए। और मैं एग्ज़ाम की दृष्टि से जितने महत्वपूर्ण टॉपिक हैं जो लगता है वो मैं छोड़ता नहीं हूँ अपने तरफ से, बिल्कुल कोशिश करता हूँ कि पूरा इसमें बता दूँ आप लोगों को इसमें। तो और बताएंगे तो हम और जो है आगे अच्छी यूजफुल वीडियो एग्ज़ाम की दृष्टि से बनाऊँगा। महिला कलाकार सीरीज जो चल रही है हमारी, आज की महिला कलाकार सीरीज में हमने लिया है अंजलि इला मेनन को। अंजलि इला मेनन मुख्यतः चित्रकार हैं और इनका नाम चित्रकला में जो है कि महिला कलाकारों में इनका प्रमुखता से लिया जाता है, बहुत ही फेमस आर्टिस्टों में इनका नाम है। और इनका जन्म जो हुआ है 1940, 1940, बर्नपुर, वर्धमान, पश्चिम बंगाल में। परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों, क्योंकि ये कलाकारों का डेट ऑफ बर्थ और जन्म स्थान पूछता रहता है एग्जाम में, तो ये याद रखें कि 1940 में इनका जन्म हुआ है और पश्चिम बंगाल में। कला की पढ़ाई के लिए sir J J school of art Mumbai से कला की शिक्षा ली है और इनके गुरु जो रहे हैं वो सैलोज मुखर्जी। अंजलि इला मेनन के सम्मान की हम बात करें कि इन्हें क्या-क्या सम्मान मिला है, पुरस्कार मिला है, तो सन 2000 में इन्हें पद्मश्री सम्मान मिला भारत सरकार द्वारा और सन 2013 में कालिदास सम्मान मध्य प्रदेश सरकार द्वारा मिला है। अंजलि इला मेनन को कला क्षेत्र में परिचय कराने का जो हाथ था, मतलब कला क्षेत्र में जो लाने का श्रेय जाता है तो वो एम एफ हुसैन को जाता है। एम एफ हुसैन के संरक्षण में रहीं और हुसैन ने इनको कला जगत से परिचय कराया और कई प्रदर्शनियों में इनकी पेंटिंगों को प्रदर्शित कराया और कैंप वगैरह में काम करने का एक जग, मतलब इनको कैंप वगैरह भी करवाया और कई आ, काम करने का कहिए तो एक स्थान दिलवाया, कला जगत में इनका एक प्लेटफॉर्म दिया हुसैन साहब ने।
और अंजलि इला मेनन का विवाह एक नेवी ऑफिसर थे राम गोपाल मेनन, उनके साथ हुआ। शादी के बाद ये कला क्षेत्र में पूरी तरह से जो कि जुड़ जाती हैं और अपने पेंटिंग में काम करने लगती हैं। और इनके जो हम चित्र की बात करें तो इनके चित्रों में इनके जो विषय हैं, पेंट जो करती हैं, उसमें आप देख सकते हैं घरेलू वस्तुएँ हैं, कप बोर्ड है, खाली कुर्सी है और फर्नीचर वगैरह इत्यादि इस टाइप के काम में देखने को मिलता है इनके। और इनके चित्र में कौवे भी बनाए जाते हैं, जो कौवा पक्षी होता है उसको भी बनाती हैं। पीछे बैकग्राउंड में कई पेंटिंगों में देख सकते हैं कि वो कहीं ना कहीं कौवों को स्थान देती हैं दाना चुगते हुए। उन्नीस सौ इनको उन्नीस सौ उनसठ में 1959 में फ्रेंच सरकार द्वारा छात्रवृत्ति मिली और ये यूरोप चली गई। वहाँ पे प्रोफेसर के संरक्षण में रहकर एटेलियर फ्रेस्को पद्धति में काम किया। फ्रेस्को पद्धति में इन्होंने काम सीखा जाकर यूरोप में। सन उन्नीस में 1966 में defence service staff college Wellington के लिए इंदिरा गांधी का पोर्ट्रेट बनाने के लिए कार्यभार सौंपा गया। डिफेंस सर्विस स्टाफ के कॉलेज की तरफ से इनको जो है कि इंदिरा गांधी पोर्ट का पोर्ट्रेट बनाने के लिए कार्यभार सौंपा गया था। और प्रधानमंत्री थे उस समय इंदिरा गांधी, तो अच्छे इनके संपर्क थे उस समय, क्योंकि इनके पति नेवी में अधिकारी थे। और इनकी जो चित्रकृतियाँ हैं उसमें स्त्री, पुरुष, पादरी, कौवे, पतंग जैसे प्रतीक दिखाई देता है। मतलब यूज करती हैं, स्त्री का होगा, पुरुष होंगे, पतंग, इस टाइप के कुछ काम में इनके दिखता रहता है। और एक मुख्य बात ये मैं जोड़ना चाहूँगा कि अंजलि इला मेनन अंजलि इला मेनन के सत्तरवें जन्मदिवस पर जो है कि फिल्म निर्माता श्याम बेनेगल ने एक इनकी बायोग्राफी लिखी थी, अंजलि इला मेनन थ्रॉट द पतीना। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है कि पूछता भी एग्जाम में कि श्याम श्याम बेनेगल किस से संबंधित हैं, ये पीछे एग्जाम में पूछा भी गया है। तो ये एक फिल्म निर्माता हैं और इन्होंने इनके ऊपर, अंजलि इला मेनन के ऊपर एक पुस्तक लिखी है जिसका नाम है अंजलि इला मेनन थ्रॉट द पतीना। और इसका उद्घाटन जो भूतपूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह और उनकी पत्नी गुरस गुरशरण कौर ने की थी। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है एग्जाम की दृष्टि से कि अंजलि इला मेनन थ्रॉट द पतीना किस राइटर ने लिखा है, तो श्याम बेनेगल ने, और किस पे है, तो अंजलि इला मेनन के ऊपर लिखा गया है। हम इनके चित्रों के बारे में बात कर लेते हैं। इनके चित्र इस प्रकार हैं, जैसे कि एक इनका चित्र है एलिम्मा, जो कि 1959 में बनाया था, बट्टी कालो कालोवा, और नवंबर एक पेंटिंग इनकी है जो 1986 में बनाया, कैप्टिव, मॉक और dream girl with a monkey, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये dream girl with a monkey. फिर इसके बाद है homeland Romannai, nude with a dog, उसके बाद है पुजारी हाउस, फिर है रिमेंबर द टाउन, और है जिनोबिया, क्राउन ए डस्क, और है इनका जो चित्र हैं आगे हम देखते हैं, Jageshwari, dreaming of an Indian summer, the room, the mirror, Khadi Bazaar, Kich Kich Hota Hai, एक इनकी बहुत ही प्रसिद्ध पेंटिंग है, किच किच होता है, गॉड्स एंड द अदर्स, और रजनीकांत के ऊपर भी पेंटिंग की है इन्होंने, जो सुपरस्टार हैं साउथ के रजनीकांत, उनका भी पोर्ट्रेट बनाया है और उनके ऊपर भी काम किया है। एक इनकी एक बहुत ही फेमस पेंटिंग है ओपन हार्ट, इस पर इन्होंने सीरीज किया था। तो ओपन हार्ट जो है एक श्रृंखला है, सीरीज है, ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण है।
गुजरात राइट्स मीडेड, ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण पेंटिंग इनकी है। मदर टेरेसा रोगियों को देखते हुए, ये भी बहुत महत्वपूर्ण चित्र इनका है। पुजारी हाउस, म्यूटेशन, ये इनकी पेंटिंगें हैं। और पेंटिंग देख सकते हैं इनकी जो है कि अलचली एक है थ्री, अलचली थ्री नाम से एक इनकी पेंटिंग है जो कि नाइन्टी, नाइन्टी सिक्स में बनाया था ऑयल मीडियम में। थ्रेड सेरेमोनी है एक, जिसको ऑयल पेंटिंग ऑयल में बनाया है और ये 1990 में भी इनको इसको भी बनाया है। एक इनकी बहुत फेमस पेंटिंग है अर्ध कुंभ टू, अर्ध कुंभ टू, ये ऑयल पेंटिंग इनकी है और ये इलाहाबाद के कुंभ से प्रभावित होकर बनाई थी। और इनका एक चित्र है ब्राह्मण बॉयज, जो कि एक ऑयल पेंटिंग है, 1988 में बनाया था। जादू है, फेस्टिवल है और girl with mask, the girl with mask, the mirror, Shakti, rickshaw, on of an Indian summer, Gemini. और इनके चित्र हैं जो कि यात्रा, एक यात्रा सीरीज की बनाया था, पूरी पेंटिंग उस पर है, जिसमें छः महीने तक उस पर जो है कि काम की थी। और अंजलि इला मेनन द्वारा जो कैलेंडर आर्ट पर आधारित चित्र कुछ बनाए हैं उन्होंने, वो सन 2000 में चित्रित किया था, जिसका शीर्षक था the conjurer's, the conjurer trick. The conjurer's trick जो है कि सन 2000 में कैलेंडर पर आधारित चित्र, तो इनके कैलेंडर पे भी आधारित चित्र बनाए इन्होंने। आज के वीडियो में बस इतना ही।
अगले वीडियो में हम फिर मिलेंगे नए कलाकार के साथ। धन्यवाद।
फिर हम नए वीडियो में मिलेंगे आप लोगों के साथ।